Always welcome Sathiyo, Digital Class Hamesha aapke sath. इंजीनियरों अपनी Production Engineering की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है। जिस तरह से Mechanicalengineering Generalknowledge की कंप्लीट सीरीज अवेलेबल है। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप SSC, RRB, state JEE, GATE, BTech, AMI के एग्जामिनेशन के लिए कर सकते हैं। इससे पिछली वीडियोज़ में साथियों हमने शेयर ऑन पंच, पंच में कुछ बदलाव कर दिए थे जिससे शीट मेटल को आसानी से या सीट को कट किया जा सके। क्या बदलाव करने से क्या चेंज देखने को मिलता है, किस प्रकार से टूल की लाइफ बढ़ जाती है, ये सब हमने डिटेल में जाना था। किस प्रकार से वर्क डन दोनों का सेम होता है, सेम एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है, तो वो सब जान लिया था। डिस्प्लेसमेंट देख लिया था। डिस्प्लेसमेंट में भी यदि आप कंप्लीट डिस्प्लेसमेंट ना करना चाहें तो किस प्रकार से आपको कितने फोर्स की आवश्यकता पड़ेगी, कितना पेनिट्रेशन आपने किया है, ये सब जानकारी हमने डिटेल में जान ली थी साथियों। अब आते हैं Sheet Metal Forming Processes। Sheet metal के फॉर्मिंग प्रोसेस की तरफ आते हैं। अब तक हम कट कर रहे थे साथियों, सीट में से मेटल रिमूव कर दे रहे थे, शेयर कर दे रहे थे। यहाँ पर ओनली डिफॉर्मेशन देखेंगे हम। यहाँ पर नो मेटल रिमूवल होगा, डिफॉर्मेशन होगा। जैसी सीट है उसका शेप साइज को चेंज कर देंगे। जैसा कि ये सीट थी इसको इस प्रकार बदल दिया है, कुछ और चेंज करना चाहें, ये सभी डिटेल में आप नेक्स्ट स्लाइड में देखते रहेंगे। आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप काम करेंगे, डिफॉर्मेशन करेंगे, वो प्रोसेस फॉर्मिंग कहलाएगा, क्योंकि यहाँ पर मेटल रिमूव भी नहीं हो रहा है। तो उन प्रोसेसों में से अलग-अलग प्रोसेस को अलग-अलग नाम से जाना जाता है, एक दूसरे को पहचान सकें क्या काम किया जा रहा है, उसके लिए इनका नामकरण कर दिया गया है। उन्हीं टाइपों में से टाइप्स आते हैं ड्राइंग, जैसा आपने देखा था वायर ड्राइंग, तो यहाँ पर सीट ड्राइंग हो रही है। नेक्स्ट आता है कोइनिंग, उसके बाद आता है बेंडिंग, आयरनिंग, एम्बोसिंग। ये प्रोसेस है। ड्राइंग से स्टार्ट करेंगे हम, किस प्रकार से यहाँ पर सीटों की भी ड्राइंग की जा सकती है या खिंचाव किया जा सकता है, वो सब भी जानने वाले हैं। सीट को कब बनाने वाले हैं, तो चलिए शुरुआत करते हैं साथियों ड्राइंग की। यहाँ पर ड्राइंग आप देख रहे हैं, तो जैसा आपने देखा था वायर ड्राइंग में किसी ज़्यादा डायमीटर वाले को कम डायमीटर वाले वायर में आप चेंज करना चाहें, मोटे वायरों को छोटे-छोटे पतले-पतले वायरों में किस प्रकार से चेंज करते हैं खींच खींच कर, तो वो सब प्रोसेस हमने डिटेल में देखा था। तो यहाँ पर सीट की हम ड्राइंग करने वाले हैं। Sheet Metal Forming Process है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, समझाने के लिए आपको भूमिका जमा देते हैं। ये डाई है साथियों, इस प्रकार से डाई जमी हुई है। डाई इस प्रकार की होगी, नीचे इसकी कुछ हाइट डेप्थ होगी। यहाँ इसको बीच में से कट कर दिया जाए तो एक पोर्शन आपको नज़र आ रहा है, इधर से आप देख रहे हैं यहाँ से हॉलो डाई है, तो इस प्रकार से आपको ये नज़र आ रहा है सीन। जहाँ से हम देख रहे हैं उसको फ्रंट बोलते हैं, तो इसको आप फ्रंट व्यू बोलेंगे। इसके ऊपर सीट रखी हुई है जिसकी थिकनेस टी है। अब इस सीट को रोकने के लिए ब्लैंक होल्डर लगे हुए हैं। ये ब्लैंक हो सकती है इस प्रकार का, हो सकता है इस प्रकार की सीट हो, जैसी रिक्वायरमेंट है, जैसा काम में ले रहे हैं, तो ये ब्लैंक है तो ब्लैंक होल्डर इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि हमें आगे कप बनाने वाले हैं। तो ब्लैंक होल्डर इसे आप समझ लीजिए, ब्लैंक होल्डर या प्रेशर पैड के नाम से भी नहीं जानते हैं, क्योंकि ये दबा के रखता है इसको। इसको दबाने का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये ज़्यादा दबाएगा, कम दबाएगा, या जितनी रिक्वायरमेंट है उतना दबाता है, उसी से डिफेक्ट देखने को मिलते हैं। वो सब भी हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर ये पंच है अपना, पंचायत करने वाला आएगा, फिर पंचायत करेगा, तो ये डायमीटर ऑफ पंच, ये डायमीटर ऑफ डाई।
यहाँ देखेंगे diameter of die greater than होती है किससे, डायमीटर ऑफ पंच, क्योंकि ये तभी इसके अंदर जाएगा। क्लियरेंस या टॉलरेंस हम दे के रखते हैं इसके लिए, जिससे आसानी से प्रोसेस किए जा सकें। तो अब यहाँ पर आपने देखा पंच स्ट्राइक करता है और आपके ब्लैंक को या सीट को डिफॉर्म कर देता है, इस प्रकार से कप बना दिया है। अब ये डायमीटर, पंच का डायमीटर या इंटरनल डायमीटर ऑफ कप कहलाएगा। पहले आपका ब्लैंक था, उसको पंच ने स्ट्राइक किया है, उस पर फॉर्मिंग की है, उसकी ड्राइंग की है, तो यहाँ पर कप बना दिया गया है। ड्राइंग में आप समझ सकते हैं, यहाँ पर इसको पंच दबाएगा तो ये नीचे खिंचकर आएगी, सीट है, इसकी थिकनेस टी है, इससे कम हो जाएगी। ये इसको नीचे दबाता जाएगा, ये धीरे धीरे इसकी इधर मुड़ती आएगी और कंप्लीट दबाएगा तो इस प्रकार से इसकी हाइट, थिकनेस, इसकी गहराई, डेप्थ हो जाएंगी। तो इस प्रकार से कप बन जाता है, पंच निकल जाता है और ये कप तैयार हो जाता है, रेडी हो जाता है आपके लिए। इस्तेमाल कीजिए। प्रोडक्शन इंजीनियर की, Production Engineering की दाद देते रहिए। इस प्रकार के प्रोसेस आपको आसानी से देखने को मिल रहे हैं। ब्लैंक होल्डर, अब ब्लैंक होल्डर की भी चर्चा कर लेते हैं साथियों, जिन्हें प्रेशर पैड के नाम से भी जाना जाता है। बताया था आपको, एक्सेस प्रेशर लगा देते हैं, अत्यधिक प्रेशर लगा देते हैं, विल लीड टू फ्रैक्चर। अधिक प्रेशर लगाएंगे तो जो आपका कप है, सीट है, ब्लैंक है, टूट जाएगा, फ्रैक्चर हो जाएगा। यदि लो लगाते हैं, जितनी रिक्वायरमेंट है उससे कम या ढिल्ला छोड़ देते हैं, जा सिमरन जी ले तेरी ज़िंदगी, इस प्रकार से, तो कप इस प्रकार से डिफॉर्म हो जाएगा। लेकिन यहाँ इस पर रिंकल्स, इस पर झुर्रियाँ बन जाएंगी, जैसे चेहरे पे झुर्रियाँ होती हैं इस प्रकार से, क्योंकि अनयूनिफॉर्म डिफॉर्मेशन देखने को मिलेगा, कोई कंट्रोल करने वाला नहीं है, डायरेक्ट आएगा, मेटल गैदर हो जाएगा। Material of blank will gather, जिसे रिंकलिंग के नाम से जानते हैं, इस तरह से झुर्रियाँ बन जाएंगी। ऊपर वाले पार्ट को फ्लेंज के नाम से जाना जाता है, नीचे जो होता है ये स्ट्रेट आपको नज़र आ रहा है, वॉल कहलाएगी, और बिल्कुल नीचे वाले पार्ट को इसको बेस के नाम से जानते हैं। ये इस प्रकार से मुड़ाव आता है, उबड़ खाबड़ से चेहरे पे झुर्रियाँ आ जाती हैं, तो यही हुए रिंकल है, ये डिफेक्ट है। आगे डिफेक्ट में इनके बारे में फिर से जानेंगे थोड़ा। इस प्रकार से प्रोसेस होते हैं, एक बार फिर बता देते हैं आपको। जैसा कि ये पंच है, स्ट्राइक करेगा, इसको डायरेक्ट दबा देता है, ब्लैंक होल्डर कुछ बोलते ही नहीं है, तो ये कुछ इस प्रकार से सिमट जाएगा, इस पर झुर्रियाँ बन जाएंगी। लेकिन बहुत ज़्यादा टाइट रखता है, जाने नहीं देता है, तो यहाँ से ये धीरे धीरे ये इसको आने नहीं देंगे, टूट जाएगा, फ्रैक्चर हो जाएगा, ये डिफेक्ट कहलाएंगे। तो इस प्रकार से हम चाहते हैं ना ये टूटे ना ये एक साथ छूटे, इनका साथ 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 चलता रहे, जैसे रिक्वायरमेंट है ऐसा प्रेशर देते रहें तो हमारा काम हो जाएगा, कप अच्छा बेहतर क्वालिटी का बनकर आपके सामने आएगा। उम्मीद करते हैं विद्वानों वीडियो में दी गई अब तक की जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों। आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।